अब हमारे साथ AK mishra जी जुड़ गए हैं, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं। AK mishra जी, अब ऐसे में चुनाव प्रचार वर्चुअली तो हो रहा है, लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि क्या हर राजनीतिक पार्टी के पास उतने संसाधन हैं या फिर जनता क्या वर्चुअली जुड़ पाएगी?
स्पेशली अगर सोशल मीडिया का बात किया जाए तो ऐसा कुछ नहीं है कि सोशल मीडिया को मैनेज करना या अरेंज करना अपने आप में बहुत बड़ी टेढ़ी खीर है।
हम्म हम्म
बीजेपी इस चीज को 2014 से कर रही है और विपक्ष को ये समझ लेना चाहिए था कि टेक्नोलॉजी नई इंट्रोड्यूस हो गई है सोसाइटी में।
हम्म
हर आदमी, हर छोटा बड़ा नेता, गली चौराहे के नेता से लेकर के मुखिया जो है पार्टी के, सोशल मीडिया का प्रयोग करते हैं व्यक्तिगत और राजनीतिक तौर पे।
हम्म हम्म
तो ये बोलना कि हमारे पास सोशल मीडिया का मैनेजमेंट नहीं है, ये हताशा दिखाता है, यानी कि युद्ध के पहले ही हथियार डाल देने वाली बात, या बच्चों की तरह बहाने करना।
जी
जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना कि हम एग्जाम देने नहीं जाएंगे, कुछ ये है कुछ वो है, उस तरीके की चीजें होती हैं।
हम्म जी
और जो ये लोग नहीं कर पाएंगे, देखिए मैं बार बार बोलता हूँ कि आपको चौबीसों घंटे और 365 डेज अगर इंडियन politics में बने रहना है तो 365 दिन लगातार चाक चौबंद होना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा।
हम्म बिल्कुल।
ये करते नहीं थे, अब 15 दिन बच गए हैं, अब 15 दिन में ये क्या करेंगे, ना रिक्रूटमेंट कर पाएंगे ना टीम बैठा पाएंगे, तो उसका परिणाम इनको भुगतना पड़ेगा।
हम्म जी। आखिर वैसे अगर हम कोरोना की स्थिति को ना देखें, यानी कि कोरोना ना होता तो उसके बाद भी भौतिक तौर पर इस तरह से गैदरिंग करना और उसके बाद राजनीतिक सभाओं को, रैलियों को, रोड शो को करना या फिर वर्चुअली जनता से जुड़ना, कौन सा ज्यादा फायदेमंद आज के समय में नजर आता है जिससे आसानी से जनता तक अपनी बात पहुंचाई जा सके? मिश्रा जी।
देखिए, अगर हम माइनस माइनस कोरोना कर दें तो जो प्राथमिक होता है सोर्स, ओरिजिन जो होता है किसी खबर का या इवेंट का या मैसेज का, वो भौतिक तौर तरीके से रैली करना, लोगों से मिलना, डोर टू डोर कन्विंसिंग करना, ये सारी चीजें होती हैं, वो प्राथमिक सोर्स होता है।
हम्म जी हम्म
और उसी सोर्स को फिर डुप्लीकेट वे में रिप्लिकेट करके सोशल मीडिया, न्यूज चैनल, इन सब पे दिखाया जाता है। अगर प्राथमिक सोर्स ही रिप्लेस हो जाए और अब प्राथमिक source digital media, social media या न्यूज चैनल हो जाएगा, तो फर्क केवल प्राथमिक और सेकेंडरी वो है। जो चीज पहले प्राथमिक थी उस पर अब रोक लगा दिया गया है, जो चीज सेकेंडरी थी अब वो प्राथमिक बन जाएगी।
हम्म
और टेक्नोलॉजी इंडिया में सफिशिएंट टेक्नोलॉजी है, वो प्रयोग करके कहीं ना कहीं उस लक्ष्य को पाया जा सकता है।
हम्म बिल्कुल। लेकिन AK mishra जी, ऐसे में एक सवाल ये बड़ा जरूरी है, कोरोना है और ऐसे में चुनाव भी है, भले से ही रैलियां वर्चुअली कराई जा रही हों, लेकिन ये भी एक जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि फरवरी के महीने में पीक पर होगा कोरोना, ऐसे में मतदान करने तो लोग जाएंगे।
देखिए, मैं इसमें जो है जनता के फेवर में बोलता हूँ। मैं तो ये भी बोलता हूँ जनता को कि भाई जिसको पद लेना है, जिसको मंत्री मिनिस्टर बनना है, वो भाग दौड़ करें, वो कोरोना का रिस्क लें।
हम्म हम्म
पब्लिक का या वोटर का काम केवल 15 मिनट का होता है, जब ईवीएम पे उसको वोट देना होता है, तो उससे ज्यादा उसको एक्सपोज होने की जरूरत नहीं है।
जी।
अब चूंकि चुनाव भी बहुत जरूरी है, लोकतंत्र का पर्व है और भारत एक दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, इसको भी टाला नहीं जा सकता।
हम्म हम्म
क्या गारंटी है कि फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई, जून में या उसके बाद कोरोना नहीं आएगा?
हम्म
वेरिएंट तो हर हफ्ते नए नए आ रहे हैं, हर महीने नए आ रहे हैं। तो यहाँ पे इस रिस्क को मैनेज करना जरूरी है। पब्लिक और सरकार दोनों को उचित दूरी बना के रखें, मास्क वगैरह, सैनिटाइजर वगैरह का प्रयोग करते हुए, और मिनिमम टाइम के लिए एनवायरनमेंट या क्राउड से आप एक्सपोज्ड हो। टीके लग ही गए हैं लगभग सबको, बड़े लोगों को 18 साल के ऊपर से ज्यादा लोगों को टीके लग गए हैं, तो रिस्क बहुत मिनिमाइज हो गया है।
जी।
तो मैं नहीं समझता हूं कि कंट्रोल्ड वे में, कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में ये चीज करवाई जा सकती है।
हम्म जी। क्योंकि जिस तरह से बिहार के चुनाव को, पश्चिम बंगाल के चुनाव को अगर याद किया जाए, चुनाव आयोग ने तब भी बड़े दावे किए थे, अभी भी वही दावे चल रहे हैं। तब कितने खरे उतरे थे जो इस बार उम्मीद कर ली जाए?
देखिए, उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं आपको देखूं तो जहां 125 करोड़, 130 करोड़ और जनसंख्या है, इतना बड़ा जो है जनसंख्या है, और उन तक सुविधाएं पहुंचाना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
हम्म बिल्कुल।
100% की अगर बात की जाए तो कोई भी बॉडी, कोई भी सरकार की संस्था 100% जो है उसको 100% एक्यूरेट वे में एग्जीक्यूट नहीं कर सकती है। ये सक्सेस हो सकता है सरकार और जनता जब दोनों सहयोग करें और जागरूक रहें, तो उस चीज में ये चीज बहुत अच्छे तरीके से, सफल तरीके से इस चीज को हकीकत में जमीन पे उतारा जा सकता है।
हम्म हम्म
पास्ट और अभी प्रेजेंट की बात तो मैंने पास्ट के लिए भी बोल दी और प्रेजेंट में भी सिचुएशन ऐसा कुछ नहीं है कि जस्ट 1 साल 2 साल में इंडिया के पास इतने ज्यादा रिसोर्सेज बढ़ गए हैं, स्पेशली कोरोना के लिए, जिसकी दवाइयां तो है नहीं, तो कोई बहुत ज्यादा चेंज मैं नहीं देखता हूँ वहां पे होगा, तो सिचुएशन सेम रहेगी बशर्ते अगर public aware रहे।
हम्म बिल्कुल। AK Mishra ji, AK Mishra ji, AK Mishra ji, आपसे मेरा सवाल वही चल रहा था कि आखिर राजनीतिक दल तो जितने तैयार हैं, हम कितने तैयार हैं?
अगर राजनीतिक दल तैयार हैं तो जनता भी तैयार है। मैंने आपको बहुत क्लियर कट बताया कि जनता का रोल केवल क्यू में खड़ा होके और 15 से 20 मिनट का है कि वहां जाकर के बटन दबाए कि किस पार्टी को उसको जो है वोट देना है।
हम्म
इससे ज्यादा जो है कोई और जरूरत नहीं है। व्यक्तिगत रूप से अगर मेरी सलाह मानी जाए तो मैं बिल्कुल नहीं एडवाइस करूंगा जनता को कि मोटरसाइकिल रैलियों में जाए, आप कहीं पे भी जाएं, वर्चुअल माध्यम से सारे नेता के विचार, उनके मुद्दों को, उनके एजेंडा को, किसने क्या बोला, क्या आरोप प्रत्यारोप हुआ, आप घर में लगातार, जनता इस चीज के लिए अभ्यस्त हो चुकी है, टीवी के माध्यम से ही होता है, हर जगह जनता नहीं पहुंचती है।
हम्म जी।
मान लीजिए किसी नेता का, प्रधानमंत्री जी की रैली साउथ इंडिया में है तो यूपी की जनता वहां थोड़ी पहुंच पाती है, वो तो सूचना तंत्र के माध्यम से ही टीवी, सोशल मीडिया के थ्रू वो उसको जान पाते हैं और बहुत क्लोज जो है experience होता है।
हम्म नहीं, AK Mishra जी, बिहार के चुनाव को बड़े नजदीक से मैंने देखा। जब चुनाव थे तो तब भी तमाम बातें ये की गई थी कि कोरोना गाइडलाइंस का पालन किया जाएगा, सैनिटाइजर रखा जाएगा, मास्क लगाया जाएगा, लेकिन जब रियलिटी चेक के लिए हम लोग निकले तो एक भी जगह पर गाइडलाइन का पालन होता हुआ नजर नहीं आया। और इस बार जब पीक पर होगा तब हालात क्या होंगे?
देखिए, इसके लिए मैंने आपको पहले ही बोल दिया है, हालात 130 करोड़ की जनसंख्या और अमेरिका वगैरह देखिए, इटली वगैरह जहाँ मेडिकल फैसिलिटी बहुत अच्छी है, स्पेशली कोरोना के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बहुत ज्यादा इम्प्रूव्ड चीजें दिखेंगी। दो चार चीजें जरूर इम्प्रूव्ड हुई हैं, जैसे वैक्सीनेशन वगैरह हो गया, बहुत सारे लोगों के अंदर <clears throat> जो है एंटीबॉडीज बन गई हैं कोरोना से जो इन्फेक्टेड हुए और सर्वाइव हुए, ये एक नेचुरल बेनिफिट है। लेकिन मैं ये बोलूंगा कि देखिए, आप तो दीपो भव, अगर आप अपनी रक्षा खुद कर सकते हैं तभी सरकार भी आपकी मदद करती है और दूसरी एजेंसी से या सुख साधन भी आप ही की मदद करते हैं। एक लेवल के बाद तो डॉक्टर भी हाथ खड़ा कर देता है।
दोनों चीजों को एक साथ रखना पड़ेगा। हमें व्यक्तिगत तौर पर भी मजबूत होना होगा और जिम्मेदार और सरकार को भी।
हाँ, दोनों मैंने हमेशा बोला, हाँ, सरकार और एजेंसी जो कर रही हैं वो ठीक है, लेकिन सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये है जान आपकी है और आप जो है मेडिकल गाइडलाइन के हिसाब से बिहेव करें। This is the most important thing.
लेकिन ऐसा ऐसा होता नहीं है ना, ये बड़ी समस्या है हिंदुस्तान में।
देखिए, होता इसलिए नहीं है, उसके पीछे एक बहुत दुखदाई चीज है। हमारे देश में हम लोग इतने पुरुषार्थहीन हो गए हैं कि हर चीज के लिए हम सरकार के ऊपर डिपेंडेंट हैं। एक मास्क लगाना, अगर मास्क नहीं है तो गमछे तौलिए से मुंह को पोंछ के रखना और दो बार हाथ को धोना। अब क्या इसके लिए हॉस्पिटल का या डिस्ट्रिक्ट का चीफ मेडिकल ऑफिसर आकर के आपको मास्क लगाएगा सुबह ऑफिस जाते हुए? तो जनता कम से कम एक मास्क तो लगा ही सकते हैं। हर चीज के लिए सरकार पे ओवर डिपेंडेंट हो जाना, कोई मंत्री आके मुझे मास्क पहनाएगा, कोई मंत्री आके हाथ से जग से पानी गिराएगा तब मैं साबुन से हाथ धोऊंगा, तो इस तरह की मेंटेलिटी भी जिस हिसाब से हम लोग हमेशा ही बोलना शुरू कर देते हैं कि सरकार ने कुछ नहीं किया।
नहीं, लेकिन मिश्रा जी मुझे एक बात याद आ रही है। कक्षा 11 में मैंने एक चैप्टर पढ़ा था हिंदी में, भारतवर्ष, भारतेंदु जी ने उसे लिखा था और उसमें लिखा हुआ था कि हम जो हिंदुस्तानी हैं हम रेल के डिब्बे हैं, हमें एक इंजन की जरूरत होती है, इंजन के साथ साथ हम चलते हैं, हमें जब तक कोई रास्ता दिखाने वाला ना हो तब तक हम मान ही नहीं सकते उस बात को, हमें जब तक कोई डंडा हमारे सर पर ना रख दे तब तक हम उन बातों को मान ही नहीं सकते।
देखिए, नहीं, भारतेंदु
तो इन बातों को भी हमें स्वीकार करना होगा।
नहीं, हम जबरदस्ती नहीं स्वीकार करेंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के सामने मेरी कोई विसात नहीं, मेरी कोई औकात नहीं है। मैं उनके अगेंस्ट बोलने जा रहा हूं और उनकी आत्मा जहां भी स्वर्ग में होगी मैं पहले माफी मांग लेना चाहता हूं।
ऐसा नहीं है कि हम रेल के डिब्बे हैं। आप ये देखिए, वेदों में एक चीज बोली गई है, आप्त दीपो भव, यानी अपना प्रकाश खुद बनो जो है।
हम्म
हाँ, तो ये चीज है, तो ये चीज है।
हम्म
यहाँ पे हर आदमी अपने आप में रेल का इंजन है। मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, यहाँ ऐसा नहीं है कि कोई आदमी जो है यहाँ पर जो है डिब्बा है और उसको रेल का इंजन चाहिए।
हम्म
अगर ऐसा रहा होता ना तो बड़े बड़े ऋषि मुनि, राम कृष्ण कौन से रेल के डिब्बे के पीछे थे, विवेकानंद कौन से रेल के डिब्बे पीछे उनके लिए इंजन लगा था, और बुद्ध के लिए नहीं।
वो खुद इंजन थे, वो खुद इंजन थे, लेकिन उनके पीछे जो लोग थे वो डिब्बे हैं।
हर आदमी देखिए, आत्मा और परमात्मा, यानी आत्मा यानी कि जीव मात्र अपने आप में परमात्मा का स्वरूप है और सबसे बड़ा रेल का इंजन परमात्मा है, उसी के अंश आप हैं। और ज्ञान और इन सब चीजों में हम लोग बहुत सहज हैं, बहुत रिच रहे हैं। तो आप एटलीस्ट ये मत बोलिए जनता को कि हमें एक इंजन की जरूरत होती है। एक भारतवर्ष का, हाँ, मैं इसीलिए मैंने क्षमा मांगा था भारतेन्दु हरिश्चंद्र जी की पूर्ण आत्मा से।
मैं बोल नहीं रहा हूं, मैं बोल नहीं रहा हूं AK mishra जी, मैं बोल नहीं रहा हूं। हाँ नहीं, मैं इसीलिए बोल रहा हूं, मैं बोल नहीं रहा हूं, मैं बोल नहीं रहा हूं, मैं हकीकत को स्वीकार करना जानता हूं।
हाँ, मैं
जैसे मैं आपको एक और उदाहरण देता हूं, मैं एक और उदाहरण देता हूं।
भारतेंदु
आप किसी रेलवे स्टेशन पर चले जाइए, आप किसी रेलवे स्टेशन पर चले जाइए, जो यात्री होंगे वो वहीं पर गंदगी, कूड़ा करकट फेंकते हुए नजर आएंगे, लेकिन मेट्रो स्टेशन पर जाने के बाद वही इंसान सफाई करता हुआ नजर आता है, वही डस्टबिन ढूंढता हुआ नजर आता है।
भारतेंदु हरीश जी,
तो हमें नियमों की जरूरत है और सख्त होने की जरूरत है, ये मानना पड़ेगा।
देखिए, मैं आपको बताऊं, मैंने हमेशा से बोला है, 70 सालों का इतिहास आजादी के बाद का आप उठा के देख लीजिए, कोई भी गलत चीज जो है रुकी नहीं है, चाहे करप्शन हो, चाहे जो हो, गरीबी हो, जो चीजें हैं।
बिल्कुल।
इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण यह है कि जब से हमने आप्त दीपो भव का जो है सिद्धांत छोड़ दिया है, और इसीलिए मैंने बोला कि हम बड़े पुरुषार्थहीन हो गए हैं, हम बड़े वीर्यहीन हो गए हैं।
हम्म
आर्य वंशज भारतवासी बड़े पुरुषार्थी थे, और जिसको आप बोल रहे हैं ना कि डंडे के दम पे नियम और कानून का पालन करवाया जाए, उसको हम लोग जो है आत्मनियंत्रण, सेल्फ डिसिप्लिन बोलते थे। और एक समय था जबकि हर आदमी इतना आत्मनियंत्रित होता था कि कहीं कूड़ा करकट, इंडिया में तो पुलिस भी नहीं होती थी साहब।
हम्म
मैं आपको बताऊं, आप मुगलों के पहले आप देखिए तो इंडिया में पुलिस नहीं होती थी, डंडे के। यहाँ पे हर आदमी को राजा के बराबर का अधिकार था, और हर आदमी, आपने और भी हिंदी की कहानियां पढ़ी होंगी, मुंशी प्रेमचंद्र और इन सब की पंचायत से रिलेटेड भी कहानियां हैं, पंच परमेश्वर, वहां पे कौन सा इंजन, कौन सा सुप्रीम कोर्ट के जज और कचहरी बैठी हुई थी, लेकिन न्याय हुआ था ना उस चीज में भी।
बिल्कुल पढ़िए। हम्म
तो आप दीपो भव का जो सिद्धांत है, हर भारतवासी, मुझे गर्व है, हर भारतवासी यहाँ पे अपने आप में एक रेल का इंजन है जो अपने पीछे पूरी दुनिया को जो है ढोने की कुव्वत रखता है। इसीलिए मैंने बोला कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी से मेरा कोई मुकाबला नहीं है। पहले मुझे उनकी पूरे आत्मा से जो है क्षमा मांग लेने दीजिए, क्योंकि मैं उनके अगेंस्ट बोलने जा रहा हूँ।
हम्म बिल्कुल, लेकिन AK mishra जी देखिए, ये इस बात को भी हमें स्वीकार करना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ एक चीजें नहीं है। अगर हम इतिहास उठाकर देखने लगे तो बहुत सारी चीजें हमें ऐसी मिल जाएंगी। अगर आप इसकी बात करते हैं वैक्सीनेशन को लेकर कितनी चीजों पे हमें सामने आना पड़ा, कितनी चीजों को लेकर नियम बनाने पड़े, और लोग अभी भी नहीं लगवा रहे हैं वैक्सीनेशन, नहीं करा पा रहे हैं, क्योंकि जरूरत है उन्हें खींचने की, उन्हें बताने की, उन्हें वहां तक लाने की।
जो नहीं ऐसा देखिए, दो चीजें हैं, नहीं ऐसा नहीं है, दो चीजें हैं। नहीं लगवा रहे हैं वो दूसरी चीज है। कुछ लोग हैं बोलते हैं, वो हमेशा ना बोलते हैं, हम कागज नहीं दिखाएंगे, हम आधार कार्ड नहीं बनवाएंगे, हम पोलियो का टीका नहीं लगवाएंगे, हम कोरोना का टीका नहीं लगवाएंगे, तो उनके लिए तो कुछ नहीं है। और रही बात जो एक चीज मैंने शुरू में बोली, 130 करोड़ लोगों को फैसिलिटेट करना अपने आप में चैलेंज है।
बिल्कुल
हालांकि दिल्ली और गाँव में मुझे मेरे अपने गाँव से भी मैसेज आते रहते हैं, कोरोना वैक्सीनेशन के कैंपेन्स और कैंप लगातार चलते रहते हैं।
जी।
इंटरवल पे हर आदमी के हाथ में मोबाइल है और हर आदमी को सूचना मिल जाती है। आप तो दीपो भव में फिर से बोलूंगा, आप अगर इतना भी नहीं करेंगे कि घर से निकल करके सेंटर तक चले जाएं, फ्री में वैक्सीन लग रही है, मैंने लगवाया था, इतनी गजब की फैसिलिटी थी कि आप बिलीव नहीं कर सकते हैं। जैसे आप बारात में गए हो दामाद बन के, उस तरीके से स्वागत हो रहा था कोरोना वैक्सीन।
जी।
चेयर्स अलग से थे, फैन अलग से थे, जूस पीने के लिए अलग से थे, एक एक आदमी को अटेंड।
अच्छा, नहीं, लेकिन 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 AK mishra जी, मेरा सवाल सिर्फ इतना सा है कि क्या हम उन चीजों को कंट्रोल कर पाएंगे मतदान के समय पर अगर कोरोना पीक पर होता है तो? क्या हम उस भीड़ को कंट्रोल कर पाएंगे या उनकी उन सारी नीतियों का, उन गाइडलाइंस का पालन कर पाएंगे बेहतर से?
दो कंडीशन है, सरकार, सिस्टम और पब्लिक अगर चाह लेगी तो हर चीज यहाँ पे हो जाएगा, किसी चीज की जरूरत नहीं है। अब उसी पब्लिक में से एक ग्रुप निकल जाएगा जो बोलेगा हम अनशन पे बैठेंगे जी। आपने देखा ना, 1 साल 1.5 साल तक लगातार इंडिया में अनशन होते रहे, तो ऐसे लोगों को कौन समझा पाएगा?
जी।
ना मीडिया समझा पाई, ना मैं समझा पाया, और इस देश के प्रधानमंत्री भी नहीं समझा पाए। तो हर every family has a black sheep. मैं ये नहीं बोलता हूँ 130 करोड़ जनसंख्या में कोई गलत नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अनुशासन को तोड़ना, कोऑपरेट नहीं करना, एजेंसियों को, सिस्टम को, नियम को, वो उसी चीज को आजादी मानते हैं। तो उनके लिए क्या कमेंट मैं दे सकता हूँ सर?
हाँ, नहीं तो मेरा सवाल यही है कि हम कैसे उन चीजों को कंट्रोल कर पाएंगे? क्या ये चीजें फिर डराती हैं या नहीं डराती हैं?
मैंने बहुत पहले बोल दिया है ना, आपके दीपो भव, 3 अक्षर का एक मंत्र है, जो जनता को जागरूक करने की बात कर रहे हैं, वही चीज तो आप्त दीपो भव हमारे मनीषियों ने हजारों साल पहले बोला था कि अपना प्रकाश खुद बनो, खुद सेल्फ डिसिप्लिन रहो, खुद जो है दूसरों को सुधारने से पहले, दूसरों का भला करने से पहले अपना भला करो, दूसरों को मजबूत करने के पहले अपना, दूसरों का बचाव करने के पहले अपना बचाव करिए।
जी।
जी,
बिल्कुल, क्योंकि लेकिन समस्याएं सिर्फ यहीं तक नहीं है, क्योंकि अगर आप इस गाइडलाइन के या फिर इन तारीखों के ऐलान से पहले के समय को देखेंगे तो जितनी भी राजनीतिक पार्टियों ने रैलियां की हैं, कोरोना तब भी बढ़ रहा था, कहीं पर भी कोरोना गाइडलाइन का पालन नहीं हो रहा था, तो इसलिए ऐसे सवाल बनते हैं। शुक्रिया AK mishra जी आपका हमारे साथ ये तमाम बातचीत करने के लिए।
thank you, thank you.